नमस्कार आप देख रहे हैं जी इन भारत और मैं हूँ राशिका बजाज जैसे की जेपीस से मुद्दा हमेशा विवादों में घिरा रहता है और इसी को ले करके आज जार्खंड स्टेट स्टुडेंट्स यूनियन के द्वारा एक प्रेश वारता रखा गया है जेपीस से मुद्दे को लेकर आई इस चलते हैं और इस मुद्दे को सुनते हैं जी मुख्य परिच्छा का फाइनल रिजल्ट आ चुका है और रिजल्ट आने के परिणाम से जो एक बहुत बड़ा धानली सामने आया पहला कि इसमें सर्टिफिकेट का बहुत बड़ा महा घोटा ला किया हुआ है कि जैसे EWS, STAC और OBC का इस राज के हिक जो केटेगरी है और जिसको मौका मिलना चाहिए लेकिन बहुत ऐसे अभिहार्थी हैं जो हम लोगों को पता चला है कि बाहर राज की है और EWS कोटा से उनका हुआ है जैसे हम EWS कोटा का हम उदाहरन स्वरूप लेते हैं जिसका रेंक एक सो एक सो नाने वनली 83 है जो कि वो गया का है और उसका EWS कोटा से यहां जहरखंड से उसका रिजल्ट हुआ है इसके लगवा रेंक एक जो टोपर है जो पीसी का वो तेली समाज में आता है वो बीसी वन में आता है और उसका साब तौर से देख सकते हैं कि सावित्री कुमारी टोपर जो है वीसी टू यहां सो कर रहा है तोपर है सोची कितना गोटाला है टोपर का ही यहाँ जो है कि सर्टिफिकेट में महा घोटाला दीख रहा है इस परकार से कई SI स्टूडेंट जैसे मालवा एक अपका हम लोग का रेंग के 181 जो मालवा जाती से आता है मालवा जारखन का जाती नहीं है उसके बावजूद भी जो है कि यहाँ पे JPSC में BC2 में दिख रहा है EWS में दिख रहा है सोरी इस तरह से 140 एक कैलास मिस्रा जी है जो एक मिस्रा जो अन्ड विजर्ब केटिगरी में आता है उसको BC1 में अब JPSC को जवाब देना चाहिए यतना बड़ा सेटिफिकेट के गोटला यह तो हम लोग कुछ बहुत थोड़ा बहुत निक कि वाई इस्टूडेंट पूरी तरह संसय में है कि हम एतना अच्छा परिचा लिखिया है मेरा कितना माक्स आया और जो टेस्ट देता था जो रेंग 1,2,3 में आता था उसका रिजल्ट आज फेल है और जिसका रेंग बहुत ज्यादा नीची आता था उसका रिजल्ट आज पर कोई अभी तक इससे किलियर नहीं हो रहा है इसके अलावा खेलकुद का जो सीट था अभी दिखाया नहीं जा रहा है जो होरिजन्टल रिजर्वेशन में 8 सीट महिला का था ये भी इस परस्ट रूप से पता नहीं चल रहा है इसके अलावा खेलकुद का दो सीट और द धानली है जो हम लोग एक छात्र होने के नाते बहुत चीज हो से के नहीं समझ पा रहे हैं सराइज के सबसे बड़ी संभीधानी सस्था पर विश्वस्नियता बनाए रखने के लिए सीधे तोर पर हम लोग सीबी आई से जाच की मांग करते हैं किसका सीबी आई से जाच किया जाए चुकि सुरू से भी बादित रहा हो और जितने आरफ लगा हम लोग हर आरफ सच सबीत हुआ चाहे करमवार पास की बात हो चाहे संतावन ओयमार के बिना कोपी जाच किये पास हो चाहे ओयमार अभी तक अपलोड नहीं वा जबकि सार्वजनिक तोर पर अपलोड करना कि जो संतावन जो लड़के जो बाहर कर दिये गए उनका यह जिपेसी की गड़बडी थी कि उसमें कोपी खो गया बिना कोपी जाचे आप उसको पास किये थे और फिर पिना कोपी जाचे जो है उसको बाहर कर दिये अगर जैदि उसकी कोपी जाच हुई रहती हो सकता कि अ आप माली जे रिजल्ट दे दिये हैं, तो कटब मार्स कहां गिया, कौन कटेगरी का कटफ कितना था, वो कहां जाएगा, वो कुछ नहीं आप बताए हैं, और यह आप रिजल्ट जारी कर दिये, जबकि आपके पास में मेंस का जो नमबर आपके पास था, इंटरव्यू का नम यहां कुछ ने होगा तो जैसा कि आपने सुना कि इस प्रेस्वारता में क्या कुछ कहा गया और हमेशा JPSC मुद्दे को लेकर के धानदली की जाती है और इन लोगों का कहना है कि अब CBI जाच करे JPSC की जाच करे CBI ऐसे ही तमाम खबरों के लिए जुड़ रहे जियन भारत के साथ धन्यवाद अपने राजिस जुड़ी हर ताजा खबरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें साथी वेल आइकन बटन दबाना ना भूले